आपने YouTube पे तो बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे एमबीए चाय वाले का, इंजीनियर चाय वाले का, बीटेक चाय वाले का, लेकिन कोई भी doctor chaiwala आपको नहीं मिला होगा। तो आज आपके सामने है doctor chaiwala डॉक्टर anupam ghosh, और आज doctor chaiwala आपको सिखाएंगे कि कैसे आप अपने घर पे चाय बना सकते हैं, दूध वाली चाय कैसे बना सकते हैं, खास करके डायबिटीज़ मरीजों के लिए। क्योंकि जब भी किसी को डायबिटीज़ होता है तो सबसे पहले वो चाय पीना छोड़ देते हैं, दूध वाली चाय पीना छोड़ देते हैं। और क्योंकि मैं खुद एक डायबिटिक मरीज़ था आज से साढ़े पाँच साल पहले, तो मुझे आपकी भावनाओं के बारे में पता है कि आपको कैसा फील होता होगा। आप देखते होंगे कि ज़्यादातर लोग दूध की चाय पीते हैं, लेकिन क्योंकि आपको डायबिटीज़ हो गया है तो आपको अपना फेवरेट चाय, दूध वाली चाय छोड़ना पड़ता है। लेकिन आज के बाद जिसको भी डायबिटीज़ है वो दूध की चाय पी सकते हैं। पाँच साल के एक्सपीरियंस में मैंने ये सीखा है कि ज़्यादातर डायबिटीज़ के मरीज़ जो है वो सबसे ज़्यादा जो मिस करते हैं वो है दूध की चाय। मेरे पास हज़ारों पेशेंट्स ऐसे आते हैं और पूछते रहते हैं कि सर मुझे दूध की चाय बहुत पसंद है, मुझे दूध की चाय पीना है, क्या दूध की चाय नहीं पी सकते हैं क्या डायबिटीज़ के मरीज़? तो आज से मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप भी चाय पी सकते हैं, दूध वाली चाय पी सकते हैं और इससे आपकी diabetes reversal में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, ना ही आपकी sugar बढ़ेगी। लेकिन कैसे चाय बनाना है और कितनी बार पीना है ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो आज doctor chaiwala आपको सिखाएगा अपना फेवरेट चाय। तो मेरा जो फेवरेट चाय है वो मैं आज बनाऊंगा और सिखाऊंगा कि आप कैसे अपने घर पे बना सकते हैं, और हो सकता है कि जो मेरा फेवरेट चाय है वो आपका भी फेवरेट हो जाए कल से। तो चाय बनाने के लिए आपको चाय पत्ती चाहिए, एक गिलास दूध और एक गिलास पानी। इसको मीठा करने के लिए स्टीविया चाहिए आपको। ये जिंदगी का स्टीविया है। बहुत सारे लोग मेरे से बार-बार पूछते रहते हैं, सर कौन सा स्टीविया लूँ, कौन सा स्टीविया आप इस्तेमाल करते हैं, कौन सा सही है। तो मैं इस्तेमाल करता हूँ जिंदगी का स्टीविया। इसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक छोड़ दूंगा। बहुत लोग पूछते रहते हैं, बार-बार पूछते रहते हैं, तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में जाइए, इसका लिंक आपको मिल जाएगा। आप अमेज़न से इसको परचेज कर सकते हैं। बहुत ही कम मात्रा में इसकी आवश्यकता होती है, थोड़ा सा डालेंगे और इससे आपको मिठास आएगा। चीनी जैसे दो चम्मच डालनी पड़ती है, इसका आधा चम्मच, छोटा सा आधा चम्मच आप डालेंगे तो इससे बहुत मीठा हो जाएगा। तीन सौ गुना मीठा होता है ये चीनी से, ठीक है। इसके साथ कुछ और चीज़ डालना बहुत ज़रूरी है। सिर्फ दूध की चाय पियेंगे तो उतना मज़ा नहीं आएगा, आपको कुछ स्पाइसेस भी डालने पड़ेंगे जो आपके घर में मौजूद होगा। वो चीज़ आप डालेंगे तो ये एक मसालेदार चाय बनेगा, ठीक है। ये doctor chaiwala का फेवरेट चाय है और इसके लिए आपको चाहिए एक छोटा सा अदरक। इसमें मैं एक और चीज़ डालता हूँ खास करके, वो है तेज पत्ता। तेज पत्ते का बहुत सारे बेनिफिट है, एंटीऑक्सीडेंट है इसमें, ठीक है, आपके इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, फ्लेवोनॉइड्स है, तो तेज पत्ता ज़रूर डालिए, मैं ज़रूर डालता हूँ अपने चाय में। इसमें एक टुकड़ा मैंने दालचीनी लिया है। दालचीनी आपके ब्लड sugar को कम करता है, इंसुलिन सेंसिटिविटी को बढ़ाता है, ठीक है। साथ ही साथ मैं कुछ दाने हैं, आप देखिए छोटे-छोटे दाने हैं, 6-7 मैंने ब्लैक पेपर लिया। ये साबुत ब्लैक पेपर है और कोई पाउडर नहीं है। आप देख सकते हैं सारा चीज़ जो है बिल्कुल नेचुरल है, बिल्कुल नेचुरल तरीके से आज का चाय जो बनेगा। तो आइए शुरू करते हैं डॉक्टर चाय वाले का फेवरेट चाय। इसको बनाने के लिए आपको एक गिलास पानी सबसे पहले डाल देते हैं, साथ ही साथ एक गिलास दूध, दोनों चीज़ इकट्ठे डाल के गैस को ऑन कर लीजिए, ठीक है। गैस को हाई फ्लेम में रखिए, ये देखिए हाई फ्लेम में, और इसको एक मिनट के लिए गर्म होने दीजिए, ठीक है। एक मिनट बाद आप इसको चाय डाल सकते हैं। अगर वेट करना चाहते हैं तो ठीक है, नहीं भी वेट करें तो भी कोई दिक्कत नहीं है। आप चाय पत्ती अपने हिसाब से डाल सकते हैं। मुझे थोड़ा सा कड़क चाय पसंद है तो इसलिए मैं डेढ़ चम्मच डालता हूँ। आप एक चम्मच, दो चम्मच जैसे आपको ठीक लगे आप डाल सकते हैं। इसके साथ मैं डाल दूंगा तेज पत्ता और साथ ही साथ दालचीनी। दालचीनी को डालने का तरीका है, इसको थोड़ा सा अपने हाथों से ही क्रश कर दीजिए तो अच्छा फ्लेवर आएगा, इसको कूटने की ज़रूरत नहीं है। और जो ब्लैक पेपर मैंने लिया है, काली मिर्च, छः से सात काली मिर्च मैंने लिया, इसको आप एज इट इज़ ऐसे ही डाल दीजिए। थोड़ा सा इसको आप हिला दीजिए तो मिल जाएगा। जब तक ये बॉयल होता है, थोड़ा सा इसका फ्लेवर निकलता है, तब तक मैं अदरक को कूट लेता हूँ। अदरक को अच्छी तरह से कूट लीजिए, ज़्यादा अदरक मत लीजिए, ज़्यादा ले लेंगे तो फिर वो कड़वा हो जाएगा, और ज़्यादा कम भी लेंगे तो भी कोई फ़ायदा नहीं है। ऑप्टिमम लेना है, जैसे कि मैंने आपको दिखाया, एक टुकड़ा आपको लेना है। और बहुत अच्छी तरह से मैंने अदरक को पीस लिया है। थोड़ा सा गर्म होगा, गर्म होके इसकी उबाल आएगी, थोड़ा ऊपर उठेगा और उसी समय आपको अदरक डालना है। अभी देखिए उठेगा, ये थोड़ा सा उठ रहा है अभी, ठीक है। तो मुश्किल से दो ढाई मिनट, मैक्सिमम तीन मिनट इस प्रोसेस में लगता है। ये उठ चुका है ऊपर। अब मैं इसको आंच कम कर दूंगा। आंच कम करने के बाद अदरक डालने की बारी आ जाती है। इस स्टेज में अदरक डालेंगे तो आपका दूध फटेगा नहीं, उसका पहले अगर आप डालेंगे तो आपका दूध फट जाएगा, ठीक है। अब इसको कम आंच में दो से तीन मिनट तक बॉयल करेंगे। दो से तीन मिनट इसको बॉयल करते हैं। तब तक मैं आपको कुछ और इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। जब तक ये बॉयल होता है, चाय हमारा रेडी होता है। तो आपको जानना है कि diabetes reversal के दौरान आप इसको एक ही कप पीजिए। और बहुत सारे लोग पूछते हैं कब पीना है, तो आप जब नाश्ता करते हैं उसी के साथ आप इस चाय को पी सकते हैं, या फिर अगर आप लंच के समय लेना चाहते हैं तो लंच के समय भी ले सकते हैं, लेकिन लंच के साथ ही इसको लेना है तो ये आपका एक मील में काउंट नहीं होगा। आपने लंच किया और उसके एक घंटे दो घंटे बाद अगर आप इस चाय को पियेंगे तो ये एक मील में काउंट हो जाएगा, ठीक है। तो वो नहीं करना है आपको, आपको अपने मील के साथ ही इसको लेना है। इससे फायदा क्या होगा कि अगर आप खाना खा रहे हैं और खाने के साथ ही चाय पी रहे हैं तो आपको दोबारा से इंसुलिन रिलीज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। खाने के साथ इंसुलिन वैसे भी रिलीज होता है। हमें diabetes reversal के दौरान इसी प्रोसेस को रोकना है। बार-बार जो इंसुलिन रिलीज होता है इसी प्रोसेस को रोकना है और तभी आप अपने डायबिटीज को रिवर्स कर पाते हैं। अगर आप बार-बार खाएंगे तो इंसुलिन बार-बार रिलीज होगा और बार-बार इंसुलिन रिलीज होगा तो आपका diabetes reversal में मुश्किल आ सकता है, ठीक है। तो ये चाय हो गया है, दो मिनट हो चुका है, कलर अच्छा आ गया है। अब इसको थोड़ा सा मैं तेज कर दूंगा आंच और एक अच्छे से बॉयल करूंगा, ठीक है। तो बहुत सारे चीज है जो आपको समझना पड़ेगा, बार-बार वीडियोस में आप लोग को बता रहा हूं। और ये चाय आप लोग को कैसा लगा, ये प्रोसेस कैसा लगा, डॉक्टर चाय वाले का कैसा चाय लगा पी के बताइए। डॉक्टर चाय वाले का जो वीडियो है ये खास है क्योंकि ये आपको रास्ते में नहीं मिलेगा, ये आपको इस स्टूडियो में मैं बना के आपको सिखा रहा हूँ। और डॉक्टर चाय वाले का चाय आप खुद घर पे बना के पी सकते हैं, खास करके ये डायबिटीज मरीजों के लिए है। लेकिन ध्यान रखना है, इस चाय के साथ मैरी बिस्किट, रस्क या कोई और कुकीज आपको नहीं खाना है, ठीक है। तो हमारा चाय हो गया है तैयार। आइए दिखाते हैं, बहुत जबरदस्त कलर आया है। तो इसको मैं आप बंद करता हूं और बंद करके इसको डालते हैं। देखिए कलर देखिए आप, है ना जबरदस्त कलर। और इससे पूरी पूरी एक कप चाय बनेगी। ये मेरा एक कप चाय तैयार हो गया। अब इसमें मैं डालूंगा थोड़ा सा स्टीविया। कितना स्टीविया डालना है ये देख लीजिए। ये एक छोटा सा चम्मच है, इसका मैं आधा सा, आधा चम्मच स्टीविया डालूंगा। इसी में बहुत ज़्यादा मीठा हो जाता है। और काफ़ी लोग पूछते हैं कौन सा स्टीविया मैं यूज़ करता हूँ। मैं यूज़ करता हूँ ज़िंदगी का स्टीविया। इसको आप यूज़ कर सकते हैं। ये नेचुरल स्वीटनर है, ज़ीरो कैलोरीज है, ज़ीरो कार्ब है। इससे आपकी sugar नहीं बढ़ेगी। ये जो पूरा चाय आप देख रहे हैं, इस चाय में मुश्किल से दो या तीन ग्राम से ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट नहीं होगा और ग्लाइसेमिक लोड भी इसका काफ़ी कम है, आपका sugar नहीं बढ़ाएगा। आप इसको थोड़ा सा मिलाते हैं। और ये मेरा स्पेशल चाय है, मेरा फेवरेट चाय है, मैं ज़्यादातर समय यही पीता हूँ, ठीक है। अब पी के आपको टेस्ट बताते हैं।
आह, इसका तेज पत्ती का भी फ्लेवर आ रहा है, दालचीनी का फ्लेवर आ रहा है, अदरक का फ्लेवर आ रहा है, साथ ही साथ आपका काली मिर्च का भी फ्लेवर आ रहा है और सब मिला के एक अलग टाइप का फ्लेवर बन जाता है। तो ये है डॉक्टर चाय वाले का स्पेशल चाय। आप लोग भी इसको बनाइए और कमेंट करके ज़रूर बताना कि कैसा लगा ये चाय आपको, और sugar वाले मरीज खास करके पीने के बाद क्या आपका sugar बढ़ा नहीं बढ़ा, कमेंट करके ज़रूर बताना। आपका कमेंट का मुझे इंतज़ार रहेगा। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से भी आपने कुछ ना कुछ अच्छा सीखा होगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और मैं चाहता हूं कि हर डायबिटीज़ के मरीज चाय पिए, क्योंकि वो दूध की चाय बहुत ज़्यादा मिस करते हैं। और इस वीडियो को शेयर करेंगे तो उनको पता चल जाएगा कि डायबिटीज़ के मरीज भी दूध की चाय पी सकते हैं और उनका sugar लेवल भी नहीं बढ़ेगा। तो इस वीडियो में इतना ही। मैं मिलूंगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ। तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। चाय का मज़ा ही अलग है और ख़ास करके सर्दियों में तो बहुत ही मज़ेदार चाय बनता है। मज़ा आ गया। आह।